Welcome to science Masti. Science Masti के ऑनलाइन क्लासेस में आप सबका स्वागत है। और हमने जैसा कि पिछले ही वीडियो में बताया था, जब acid base and salt का लास्ट हुआ था, तो अब जो न्यू चैप्टर शुरू होगा वो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का होगा। कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में इससे पहले हम लोगों ने जो पढ़ा था वो पढ़ा था स्टिमुलस के बारे में, स्टिमुली के बारे में, जिसका सिंगुलर स्टिमुलस होता है। और स्टिमुलस क्या चीज़ होता है? हर वो चीज़ जिसको, जिसके देखकर, सुन, सुनकर या जिसको सेंस करके हम उसके प्रति रिएक्ट करते हैं, वो स्टिमुलस कहलाती, स्टिमुलस या स्टिमुली कहलाती है। जैसे कि सन को हीट जैसे ही हम देखते हैं तो हम थोड़ा सा छाँव खोजते हैं, तो ये क्या है, उसके प्रति हमारा रिएक्शन है जो कि कहलाता है स्टिमुलस कहलाता है। अब चलिए स्टिमुलस के बाद कोऑर्डिनेशन, हमारे बॉडी द्वारा जो रिएक्ट करने के लिए जो जो ऑर्गन्स मिलकर एक सिस्टम का निर्माण करता है और उसके द्वारा जो वर्क किया जाता है उसे कोऑर्डिनेशन कहा जाता है। अब वो सिस्टम क्या है, तो वो सिस्टम दो तरह के थे, एक का नाम था nervous system, दूसरा का नाम था एंडोक्राइन सिस्टम। तो आज शुरुआत हम लोग करते हैं nervous system से। अब nervous system को जानने से पहले कुछ मेन बातें समझ लेते हैं। हमारे आ, हमारे पास कुछ सेंस ऑर्गन है, जैसे कि एक हो गया स्किन सेंस ऑर्गन है, पूरे बॉडी में गया। एक सेंस ऑर्गन ये टंग हुआ जो कि टेस्ट क्या करता है, दैट इज गस्ट्री रिसेप्टर हो गया। उसके बाद स्किन क्या होता है, सेंस करता है किसी चीज़ को, हीट को महसूस करता है, तो थर्मो रिसेप्टर हो गया। नोज हो गया, स्मेल को करता है तो स्मेल को करता है। आइज हो गया, ईयर्स हो गया। तो फाइव सेंस ऑर्गन है हमारे अंदर। उसके बाद अब आता है रिसेप्टर्स, वही रिसेप्टर है। रिसेप्टर क्या चीज़ है कि सेंस ऑर्गन के ऑर्गन के पास जो सेल्स होते हैं जो कि रिएक्ट करते हैं उसे ही रिसेप्टर कहते हैं, जो कि गस्ट्री रिसेप्टर था, बहुत सारे रिसेप्टर था, पिछले वीडियोज में आप देख सकते हैं। अब उसके बाद आया था nervous system के बारे में। तो nervous system का वर्क जो होता है वो वर्क क्या है आ, कि हमें किसी स्टिमुली के प्रति या स्टिमुलस के प्रति वो अच्छे से बताता है कि उसके प्रति कैसे रिएक्ट करना है और माइंड तक सारा काम पहुंचाता है। तो अब बात आती है कि जो आपका nervous system वो किस चीज़ से बना होता है, तो nervous system जो होता है न्यूरॉन से बना होता है। मतलब प्रत्येक nervous system का निर्माण जो होता है न्यूरॉन से मिलकर होता है, इसलिए न्यूरॉन को को फंडामेंटल यूनिट भी कहा जाता है, क्योंकि न्यूरॉन से मिलकर ही बनता है। अब आता है न्यूरॉन का, न्यूरॉन में क्या क्या चीज़ होता है, तो न्यूरॉन में न्यूरॉन मिलकर नर्व्स का निर्माण करता है। और न्यूरॉन में जो होता है आपके पास, चलिए यहाँ पे ये देख लीजिए, देख लीजिए पहले eyes, nose, ears, tongue and skin, ये क्या है, ये हमारे सेंस ऑर्गन है।
इसके बाद यहाँ पे देखिए अब आ गया न्यूरॉन। तो न्यूरॉन के पास क्या चीज़ है, सेल बॉडी है, सेल बॉडी बॉडी है। सेल बॉडी कहाँ है, ये है सेल बॉडी। इसमें न्यूक्लियस, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ऑल थिंग जो कि ज़रूरी होता है एक सेल को ज़िंदा रहने के लिए, वो पाया जाएगा। और उसके बाद ये वाला जो पार्ट है लॉन्ग ट्यूब की तरह, ये हो गया एक्सोन। और फिंगर लाइक जो प्रोजेक्शन है उसे ही हम लोग कहते हैं डेंड्राइट कहते हैं। क्या कहते हैं, डेंड्राइट कहते हैं। अब ये मिलकर नर्व्सेज का निर्माण करते हैं जो जनरली तीन टाइप के होते हैं। एक का नाम होता है रिले नर्व्स। अब रिले नर्व्स का काम क्या है कि रिले नर्व्स जो होता है वो माइंड से सारा से, माइंड से, माइंड से सारा जो सेंस होता है, आ, मतलब माइंड से जो चीज़ कैसे रिएक्ट करना है वो चीज़ को लेकर वो पूरे बॉडी में जाता है, पूरे बॉडी को बताता है कि भाई तुम्हें क्या करना है, माइंड ने क्या इंस्ट्रक्शन दिया। और उसके बाद होता है मोटार नर्व्स। मोटार नर्व्स का काम क्या होता है कि मोटार नर्व्स क्या करता है कि जितना मतलब वो इफेक्टर्स द्वारा, रिसेप्टर के द्वारा जो इफे, इफेक्ट को महसूस किया जाता है उसको माइंड तक बताता है और माइंड उसके बाद सेंड करेगा उसको किसके थ्रू, रिले नर्व्स के थ्रू। तो रिले नर्व्स, मोटर नर्व्स के बारे में हम लोगों ने जाना था। उसके बाद अब, अब वर्क ये कैसे करता है, अब क्वेश्चन आता है कि आखिर ये वर्क कैसे करता है। तो चलिए ये वर्क जो करता है, देखो ध्यान से देखना, ये वर्क कुछ इस तरह से करता है कि सबसे पहले तो डेंड्राइट को इलेक्ट्रिक इम्पल्स मिलता है। डेंड्राइट एक्सॉन के होते होते थ्रू यहाँ पे जो ये जगह बचता है स्नेप्स का, स्नेप्स के पास chemical reaction, chemical reaction के रूप में इलेक्ट्रिक इम्पल्स को चेंज कर देता है एक्सॉन्स। अब उसके बाद जो ये इलेक्ट्रिक इम्पल्स जो चेंज हुआ है chemical reaction में, वो फिर न्यू डेंड्राइट के द्वारा लिया जाएगा, अर्थात इस एक्सोन के बाद दूसरा एक्सोन मिलेगा, दो एक्सोन के बीच के जो गैपिंग रहता है उसे सिनेप्स कहते हैं। सिनेप्स के पास क्या हुआ, केमिकल, केमिकल केमिकल के रूप में वो पहुंचा है जो इम्पल्स था, इलेक्ट्रिक इम्पल्स। अब फिर उस केमिकल को ऑब्जर्व किया जाएगा दूसरे न्यूरॉन के डेंड्राइट द्वारा, और दूसरा डेंड्राइट क्या करेगा उसको फिर इलेक्ट्रिक इम्पल्स के रूप में चेंज करके ऐसे कर कर वो आगे बढ़ते जाता है। जैसे देखिए अगला में दिखाता है ये चीज़, ध्यान से देखिए यहाँ पे क्या हुआ कि एक्सोन सेंसरी नर्व से इलेक्ट्रिक इम्पल्स गया फ्रॉम रिसेप्टर के द्वारा। अब उसके बाद end of axon sense neuron, यहाँ पे synapse gap between two connecting neurons, यहाँ पे केमिकल सबस्टांस रिलीज हो गया केमिकल के रूप में। अब उसके बाद फिर जो न्यू सबस्टांस जो है, न्यू जो, न्यू जो, सॉरी, न्यू जो न्यूरॉन है उसके पास ये पहुँच गया एज अ इलेक्ट्रिक इम्पल्स। चलिए अब आगे हम लोग देखते हैं। अब आता है कि हमारे बॉडी में जो nervous system वर्क करता है वो कैसा करता है। तो nervous system वर्क करता है ब्रेन के द्वारा, ब्रेन के बाद होता है स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा और विभिन्न नर्व्स के द्वारा, जो कि नर्व्स किससे बना होता है, न्यूरॉन से बना होता है। न्यूरॉन में क्या क्या चीज़ होता है, सेल बॉडी, डेंड्राइट, एक्सोन, और दो गो न्यूरॉन के बीच के गैपिंग को ही सिनेप्स कहते हैं।
अब कुछ ऐसे एक्शंस होते हैं जो कि ऑटोमेटिक होते हैं और कुछ हमारे डिजायर पर होते हैं, जो हम इच्छा करते हैं उस पर होते हैं। जैसे ज-, जो कहते हैं झमाई लेना या जंपाई लेना, वो, वो क्या है, ऑटोमेटिक है, जब भी हम थके होंगे तो वो होगा ही। उसके बाद आँख को नोचना, ये सब जब भी जब भी हम धूप में जाएंगे तो होगा ही। छींक का आना, क्या कोई छींक को बंद कर सकता है, कोई जमाई लेना बंद कर सकता है, या कोई आँख को धूप में जाने पर नीचना बंद कर सकता है? नहीं कर सकता। तो ऐसे एक्शन को voluntary, ऐसे एक्शंस को हम लोग involuntary एक्शन कहते हैं। चलिए अब आगे देखते हैं हम लोग। देखिए रिस्पॉन्स, एगो बा, एगो समझाते हैं ये चीज़। देखिए response lifting of hand, sorry यहाँ से देखिए स्टिमुलस हीट है। अब मानो कि कोई बच्चा आ, क्या किया, यूटेंसिल को छू दिया, तो वो उसको क्या महसूस होगा, हीट यूटेंसिल उसके लिए, हीट उसके लिए क्या होगा, स्टिमुलस होगा। उसके प्रति उसका रिसेप्टर, रिसेप्टर को पता चला, hand, hand detectors in skin, ये हैंड डिटेक्टर को पता चला, ये इसको क्या करेगा, सेंसरी न्यूरॉन्स के द्वारा, सेंसरी न्यूरॉन्स के द्वारा स्पाइनल कॉर्ड तक पहुँचा। अब स्पाइनल कॉर्ड मोटार नर्व्स के द्वारा मॉलिक्यूल्स ऑफ आर्म को बताया कि भाई अब तुम क्या करो कि हैंड को खींच लो, हैंड को क्या करो, खींच लो, तो वो हैंड को खींच लेगा। अब हम लोग के बॉडी में nervous system भी दो तरह के होते हैं। एक का नाम है peripheral, peripheral, peripheral nervous system और दूसरा का नाम है central nervous system. Peripheral nervous system क्या होता है, पेरिफेरल nervous system पूरी तरह से नर्वस से बने होते हैं, तो तीन तरह के नर्व्स होते हैं। एक होता है स्पाइनल नर्व्स, दूसरा होता है कॉर्नियल नर्व्स और तीसरा, तीस, तीसरा होता है आपको, तीसरा होता है, देखते हैं, तीसरा जो होता है स्पाइनल, कार्नियल और एक और होता है जो आगे जाकर आपको उसको मैं बताता हूँ। और उसके सेंट्रल nervous system जो होता है ब्रेन से बना होता है, ब्रेन के बाद आपको बना होता है ब्रेन स्पाइनल कॉर्ड से मिलकर बना होता है। मतलब सेंट्रल nervous system ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से मिलकर बना होता है। चलिए अभी तक हम लोगों ने पूरा nervous system को पढ़ा था। अब चलिए हम लोग आगे क्या करते हैं, nervous system in humans. Humans में जो nervous system है वो दो तरह के, peripheral nervous system. The nervous system in human can be divided into two parts. जो nervous system है ह्यूमन में उसको दो पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है। Central nervous system consisting of brain and spinal cord. Consisting इसमें क्या चीज़ रहेगा, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। उसके बाद है peripheral nervous system. Peripheral nervous system होता है, दो ठो nervous system हो गया, एक हो गया सेंट्रल nervous system जिसमें consisting of cell, consisting of क्या चीज़ हो गया, पेरिफेरल nervous system में consisting of all the nervous of the body like cranial nervous, spinal nervous and visceral nervous. तीन तरह के नर्वस होते हैं, cranial nervous, spinal nervous and visceral nervous. अब आता है कि ये तीन तरह के नर्वस से पेरिफेरल nervous system होता है, central nervous system, central nervous system brain spinal cord से मिलकर बनता है। दिमाग में बस इतना ही रखना है, स्टिमुलस कोऑर्डिनेशन, स्टिमुलस कोऑर्डिनेशन, और उसके बाद हम लोग पढ़ रहे हैं कोऑर्डिनेशन इन ह्यूमन, जो कि किया जाता है nervous system और इंडोक्राइन सिस्टम का। तो हमने फर्स्ट टॉपिक उठाया nervous system. Nervous system जो होता है बना होता है ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व से। तो अभी हम लोगों ने नर्व्स के बारे में पढ़ा है। नर्व्स जो है आपको नर्व्स, नर्व्स, नर्व्स जो होते हैं वो दो, जो नर्व्स होता है उसके बारे में पढ़ा था, स्पाइनल में मोटार नर्वस के बारे में, उसके बाद अब रिले नर्वस के बारे में। अब हम लोग पढ़ रहे हैं आ, दो तरह के nervous system होते हैं हमारे पूरे बॉडी में। एक हो गया पेरिफेरल nervous system जिसमें कार्नियल nervous system आ गया, विस्करल nervous system आ गया, स्पाइनल नर्वस, नर्वस आ गया, नर्व्स आ गया। उसके बाद आता है आपको आ, आ, हम इसके बाद आता है आपके पास सेंट्रल nervous system जिसमें ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड हो गया। अब आता है the peripheral nervous system can be further divided. ये देखिए प्रिंसिपल लिखा गया, तो ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, जो भी लोग नोट किए हुए प्रिंसिपल लिखा हो तो उसे पेरिफेरल कर दे, ये गलत लिखा गया थोड़ा सा। तो पेरिफेरल nervous system आगे जाकर दो तरह के नर्व, nervous system में बढ़ जाता है, एक है ऑटोमेटिक nervous system और दूसरा है voluntary nervous system. तो एक हो गया ऑटोमेटिक nervous system, दूसरा हो गया voluntary nervous system. चलिए पेरिफेरल nervous system क्या है, पी एन सी क्या चीज़ है, ध्यान से देखिए यहाँ पे यही चीज़ है। Nervous system further divided into two parts, central nervous system, peripheral nervous system. Peripheral nervous system further divided into two parts, automatic nervous system, voluntary nervous system. अब चलिए पेरिफेरल nervous system क्या है, पी एन सी क्या चीज़ है। The peripheral nervous system is compose of of cranial nervous, spinal nervous and visceral nervous. Peripheral nervous system जो है तीन तरह के नर्व्स से मिलकर बनता है, एक है विस्करल नर्व्स, एक है स्पाइनल नर्व, दूसरा नर्व स्पाइनल नर्व्स और तीसरा है विस्करल नर्व्स। चलिए कार्नियल नर्व्स क्या चीज़ है। There are twelve pairs of cranial nerves. The cranial nerves one out the brain and go to the come out to the brain and go to the do the sense organ. अर्थात इसके बारह जोड़ा है, मतलब ट्वेल्व पेयर्स है कार्नियल नर्व्स के, जो कि ब्रेन से होते हुए पूरे सेंस ऑर्गन तक पहुंचता है। सेंस ऑर्गन का मतलब ये नाक, मुंह सब, सॉरी टंग, ये सब पर जा, सब पर जो नर्व्स फैला रहता है उसको इसको हम लोग कहते हैं कार्नियल नर्व्स। अब स्पाइनल नर्व क्या है कि, अ, स्पाइनल नर्व, नर्व्स क्या चीज़ होता है, there are thirty one pair of spinal nerves. Spinal nerves के थर्टी वन पेयर है, come out to the spinal cord, spinal cord से निकल कर पूरे सेंस ऑर्गन तक जाता है। अर्थात कार्नियल जो है माइंड से निकल कर पूरे सेंस ऑर्गन तक गया, और यहाँ स्पाइनल कॉर्ड ये जो पीछे वाला होता है स्पाइनल कॉर्ड से निकल कर पूरे सेंस ऑर्गन तक जाने वाला स्पाइनल नर्वस हो गया। विस्करल नर्वस क्या होगा, the, the visceral nerves come out the brain and spinal cord and go to the internal organs. अ, जो विस्करल नर्वस होते हैं ब्रेन से और स्पाइनल कॉर्ड से निकलकर इंटरनल सेंस ऑर्गन के बीच में, इंटरनल, इंटरनल ऑर्गन्स के बीच में जाते हैं, जिसका नाम है हार्ट किडनी। अर्थात अगर मतलब पेरिफेरल nervous system तीन, तीन nervous system से, तीन नर्व से मिलकर बना है। एक है, अ, विस्करल नर्व्स, तो विस्करल नर्व्स क्या करेगा, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से होते हुए पूरे ब-, इंटरनल ऑर्गन तक, अ, नर्व्स पहुंचेगा। उसके बाद स्पाइनल नर्व्स, स्पाइनल नर्व्स क्या काम करेगा कि थ-, ये, अ, पूरे स्पाइनल कॉर्ड से निकलकर पूरे सेंस ऑर्गन तक पहुंचेगा। और फिर आ गया, अ, स्पाइनल नर्व्स के बाद कार्नियल नर्व्स। तो हमारे पास, अ, peripheral nervous system further divide हो जाता है दो तरह में, voluntary और involuntary actions में। Voluntary actions are those actions which do not in, uh, which do in conscious, जो कि हम लोग अपने कॉन्शियस में करते हैं। जैसे कि हो गया, अ, व-, वॉकिंग, टहलना, स्पीकिंग, बोलना, उसके बाद आया कॉन-, ये सब क्या होता है, are action which we do in conscious, जिसको हम लोग कॉन्शियस में करते हैं। कंट्रोल ऑफ ब्रेन होता है, उसमें कंट्रोल ऑफ ब्रेन होता है। For example writing, speaking, walking, kicking a ball, lifting an object, E T C. यह सब क्या हुआ हमारे कॉन्शियस में होता है। तो जो कॉन्शियस में होगा voluntary, और जो अनकॉन्शियस में होगा अर्थात जिस पर हमारा कोई अधिकार नहीं, हम नहीं कर सकते हैं, उसको रोक नहीं सकते, जैसे छींकना या बीटिंग ऑफ हार्ट, फूड का डाइजेशन, ये सब involuntary एक्शन कहलाएंगे। चलिए, are those which occur without the conscious control of organism under the con-, uh, the, uh, we can say that, जो कि हमारा कंट्रोल के अंतर्गत नहीं होगा involuntary एक्शन। चलिए, तो इससे पहले आपको मैं बताता हूँ, सिंपल सी बात है भाई, स्टिमुलस को पढ़े, स्टिमुलस के प्रति रिएक्ट करने के लिए हमारा एक पूरा सेंस ऑर्गन बनता है, एक ऑर्गन्स बनता है जिसको कोऑर्डिनेशन कहते हैं उस सिस्टम को। अ, उसके बाद आता है कि हमारे एनिमल्स में और ह्यूमन्स में दो, दो तरह से इसको कंट्रोल किया जाता है, है जो कि है, अ, कोऑर्डिनेशन किया जाता है, वो है, अ, इंडोक्राइन सिस्टम, जिसके बारे में अभी हम पढ़ नहीं रहे हैं, nervous system जिसके बारे में पढ़ रहे हैं। nervous system न्यूरॉन से बना होता है, न्यूरॉन जो होता है न्यूरॉन नर्व्स को बनाता है। और हमारे बॉडी में दो तरह के nervous system पाए जाते हैं, पेरिफेरल nervous system जिसमें consisting all type of nerves होता है, और सेंट्रल nervous system जो है स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन का। तुमको मालूम ही है कि पूरा nervous system बना हुआ है spinal cord, brain and nervous से, तो तीनों के बारे में हम लोग पढ़ ही लेंगे। तो जो पेरिफेरल nervous system होता है वो स्पाइनल नर्वस, कार्नियल नर्वस और आपको विस्करल नर्वस से बना होता है। आगे जाकर भी पेरिफेरल nervous system दो एक्शंस में डिवाइड होता है, voluntary एक्शन और involuntary actions के में। तो ठीक है, आपको समझ में आया हो तो ज़रूर बताएं, ना आया हो तब भी बताएं।